नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel all news by Uday sir में। दोस्तों, आज है 9 जून 2023 और मैं लेकर आया हूं भाई हरियाणा की लगभग 15 बड़ी बड़ी खबरें। कुछ खबरें स्क्रीन पर हैं, इनसे अलग बहुत सारी खबरें हैं वो भी शेयर करेंगे, क्योंकि स्क्रीन पर बहुत सारी जो अहम खबरें हैं उनकी जो हेडलाइन वगैरह है वो हम नहीं डाल सकते हैं, कुछ लिमिट होती है वही हम डाल सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में लगभग हरियाणा की पंद्रह बड़ी खबरें मैं शेयर करूंगा, वो भी कम समय में। तो भाई जो नए साथी हैं, पहली बार इस चैनल पर कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि हरियाणा की कोई भी जानकारी नहीं छूटेगी, चाहे वो कितनी बड़ी जानकारी है, कितनी छोटी जानकारी है, किसी भी क्षेत्र से जुड़ी हुई जानकारी है, सबसे पहले मॉर्निंग में लिख कर आते हैं और भाई सुबह से लेकर देर रात तक हरियाणा की हर प्रकार की जानकारी हम शेयर करते हैं। तो भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। तो जान लेते हैं हरियाणा की जो फटाफट है, जो बड़ी पंद्रह खबरें हैं वो सभी आपके सामने हैं। सबसे पहले जो बड़ी खबरें हैं यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, अरविंद केजरीवाल से जुड़ी हुई है, यानी कि आम आदमी पार्टी से जुड़ी हुई जानकारी है। दिल्ली मेरी कर्मभूमि, हरियाणा मेरी जन्मभूमि, मेरे को एक मौका दो, आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देंगे, अच्छे स्कूल बनाएंगे। तो ये केजरीवाल ने जानकारी यहाँ पर शेयर करी है। और भाई केजरीवाल की जून यानी कि आठ जून यानी जींद में बहुत बड़ी रैली है, उसकी कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। और यहाँ पर इन्होंने ये भी घोषणा कर दी है, मोटा मोटा मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर यहाँ पर केजरीवाल की सरकार हरियाणा में बनती है तो भाई सभी के लिए बिजली फ्री रहेगी, पानी की सुविधा फ्री रहेगी, शिक्षा के लिए बहुत सारी भर्तियां की जाएंगी, बहुत सारे अस्पताल बनवाए जाएंगे। तो इन्होंने यहाँ पर बड़ी घोषणाएं कर दी हैं। जैसे दिल्ली में बहुत सारी सुविधाएं मिल रही हैं, पंजाब में बहुत सारी सुविधाएं दी जा रही हैं, ऐसी सुविधाएं हरियाणा में भी मिलेंगी। तो इन्होंने बड़ी घोषणा कर दी है सरकार बनने पर। दूसरी जो बड़ी जानकारी है आपकी एजुकेशन यानी कि बेरोजगारी से जुड़ी हुई जानकारी है। जून से अगस्त तक तीन माह तक चलेंगी ग्रुप सी की स्क्रीनिंग परीक्षाएं भाई, यानी कि जो बेरोजगार व्यक्ति हैं उनकी हम बात करें, 21 जून से इसके लिए परीक्षा आयोजित की जाने वाली, यानी 21 जून को पहला एग्जाम हो सकता है। तो ये बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है और अगस्त तक आपकी परीक्षाएं होंगी। तो ये जानकारी भी हम शेयर करें। जो बत्तीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी हरियाणा की, उसकी हम बात करें तो यानी कि जिन्होंने सी टी एग्जाम क्रैक किया, क्वालिफाइड किया, उनके लिए बड़ी जानकारी है भाई। यहाँ पर देखें हरियाणा के जो यानी कि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके लिए बड़ी जानकारी है भाई। जिले में अड़तीस आईटीआई में दाखिले शुरू हो रहे हैं भाई। बारह हज़ार पाँच सौ आठ सीटों के लिए आवेदन इक्कीस जून तक होंगे भाई। पॉलिटेक्निकल में दाखिले के लिए आज से खुलेगा पोर्टल भाई। तो ये बड़ी जानकारी हम शेयर कर रहे हैं भाई। यहाँ पर बहुत बड़ी जानकारी लेकर आए हैं भाई, यानी कि पॉलिटेक्निकल या आईटीआई की हम बात करें, इनकी एडमिशन की जो यानी कि प्रक्रिया फॉर्म भरने की आज से शुरू हो गई है और इक्कीस जून इसकी आखिरी तारीख है। बारह हज़ार पाँच सौ आठ सीट है। तो भाई कहीं ना कहीं ये बड़ी जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं भाई। मानसून लेट आया पर एक ही दिन में केरल को पार कर कर्नाटक पहुंचा। हरियाणा में जब भी मानसून में देरी हुई है तो कम बारिश हुई है, बरसात हुई है। लेकिन यहाँ पर जो जानकारी मिल रही है, हरियाणा में जो मानसून जो दस्तक देगा वो तीस जून तक पहुंच जाएगा, जो बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। और दस तारीख से फिर से हरियाणा मौसम बदलेगा, पश्चिम यानी कि पश्चिम विक्षोभ फिर से सक्रिय हो रहा है और लगभग सोलह सत्रह अठारह तारीख को साठ से सत्तर परसेंट बारिश बताई गई है।
एक और किसानों से जुड़ी हुई बड़ी जानकारी है भाई, शाहबाद में धरना जारी है, जजपा विधायक काला ने डिप्टी सीएम को दिया इस्तीफा, इसके ऊपर जानकारी हमने शेयर कर दी भाई। सूरजमुखी नहीं बेचने बेचने पहुँचे किसान, आंदोलन के साथ अब राजनीतिक शुरू हो गई। दीपेंद्र हुड्डा ने किसानों को दिया समर्थन, कांग्रेस बोली काला गुनाहर ड्रामा कर रहे हैं भाई। तो यहाँ पर बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है और साथ ही साथ कांग्रेस सरकार ने घोषणा कर दी जैसी हमारी सरकार बनेगी छः हज़ार यानी छः हज़ार रुपये बुढ़ापा पेंशन ओपीएस लागू करेंगे। ओल्ड पेंशन स्कीम की हम बात करें, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर मिलेगा भाई, बहुत सारी भर्तियां करेंगे, बिजली यानी कि तीन सौ यूनिट फ्री रहेंगी भाई। तो इन्होंने अपने लगातार यहाँ पर घोषणा पत्र एक प्रकार से जारी कर रही है कांग्रेस यानी पार्टी की मैं बात कर रहा हूँ, सरकार की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, कांग्रेस पार्टी की हम बात कर रहे हैं। तो ये भी एक राजनीति से जुड़ी हुई एक बड़ी जानकारी है भाई। राजनीति से जुड़ी हुई एक और बड़ी जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं। ग्यारह जून के बाद गांव में भाजपा जाजपा नेताओं की एंट्री बैन है भाई। गृह मंत्री अमित शाह की रैली को लेकर सरपंचों ने बैठक में किया ऐलान, गांवों में लगाए जाएंगे चेतावनी बोर्ड भाई। तो यहाँ पर भाजपा जेजेपी की एंट्री हो यानी एंट्री पर बैन लगने वाला है और ये जानकारी सिरसा से निकलकर सामने आ रही है। गृह मंत्री अमित शाह की बड़ी रैली है भाई, उसको यानी कि एक प्रकार से जो सरपंच है उसका बहिष्कार करेंगे। तो कहीं ना कहीं अब मैं कह सकता हूँ कि राजनीति का दौर है वो शुरू हो गया है और भाई जो भाजपा जजपा पार्टी है उनकी मुश्किलें आने वाले समय में बढ़ सकती हैं, जो जानकारी हम शेयर कर रहे हैं। एससी एसटी विद्यार्थियों का बीए बीएससी में बीकॉम में फ्री दाखिला होगा भाई। तो यानी कि इग्नू में जुलाई 2023 से सेशन के लिए एडमिशन अभी चल रहे हैं। इग्नू के विभिन्न certificate, diploma, PG diploma, graduation, post graduation 300 से अधिक पाठ्यक्रम में एडमिशन ले सकते हैं। इग्नू क्षेत्र केंद्र सरकार केंद्र करनाल के क्षेत्रीय निदेशक प्रभारी डॉक्टर धर्मपाल ने बताया कि आज का युवा अपने पैरों पर खड़ा होकर आत्मनिर्भर बन सकता है। तो भाई यहाँ पर यानी कि एससी एसटी विद्यार्थी जिन्होंने बारहवीं पास करी है उनके लिए बीए बीएससी बीकॉम में कोर्स में फ्री है, बिल्कुल एडमिशन फ्री है, कोई चार्ज नहीं है, केवल आपको तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस देनी पड़ेगी, बाकी कोई फीस नहीं है। यहाँ पर बड़ी जानकारी दर्शाई गई है। तो भाई जो युवा हैं जो बारहवीं करके आए हैं तो वो इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो एक बड़ी जानकारी है भाई आप सभी के लिए। आईटीआई में दाखिला लेने वाले छात्राओं को मिलेंगे पाँच सौ रुपये मासिक, यानी हर महीने पाँच सौ रुपये मिलेंगे भाई जो आईटीआई में दाखिला लेंगे जो छात्राओं, उनके लिए बड़ी जानकारी मानदेय और फ्री बस पास की मिलेगी सुविधा। तो भाई आईटीआई अगर आप कर रहे हैं तो ये सुविधा पूरे हरियाणा में सरकार की तरफ से दी जा रही है। तो भाई जो छात्राओं के लिए ये सुविधा उपलब्ध है तो इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। हर महीने पाँच सौ रुपये फ्री और बस सुविधा फ्री है बिल्कुल। तो यहाँ पर बहुत बड़ी जानकारी है भाई। सरकार ने अंशकालीन चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का कार्य समय पाँच घंटे करने का लिया निर्णय, कंवरपाल की तरफ से बड़ी जानकारी है। तो कहीं ना कहीं जो ग्रुप डी के कर्मचारी हैं उनके लिए बड़ी जानकारी मैं शेयर कर रहा हूँ। आखिरी में एक और बड़ी जानकारी है भाई जो आपके लिए हम लेकर आए हैं, बाग लगाने के लिए किसानों को दी जा रही है सत्तर प्रतिशत तक सब्सिडी। तो चरखी दादरी से बड़ी जानकारी निकलकर सामने आ रही है भाई। अगर आप बाग लगाते हैं, बाग की खेती करते हैं, सब्जी की खेती करते हैं तो भाई प्रति एकड़ आपको तैंतालीस हज़ार रुपये मिलेंगे भाई। यानी कि बागवानी की हम बात करें, सब्जी लगाने पर पंद्रह हज़ार रुपये से पच्चीस हज़ार रुपये यानी कि प्रति एकड़ आपको दिए जाएंगे सरकार की तरफ से। तो यहाँ पर जो किसान भाई हैं उनके लिए अपने आप में बड़ी जानकारी है और आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। किसान भाइयों के लिए मैं जानकारी शेयर कर रहा हूँ भाई। तो एक ही वीडियो में लगभग हमने बहुत बड़ी बड़ी जानकारी शेयर कर दी है। जो भाई नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर कर देना भाई। आगे कोई और भी जानकारी मिलेगी सबसे पहले शेयर करेंगे। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।